हेलो गाइस, ये है हमारा Modern History का लेक्चर सीरीज़ नंबर 4 और अभी तक हमने, अ, 3 लेक्चर्स इस पे ले लिए हैं, 3 वीडियोस मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। और आपको अगर देखना है तो मेरे, अ, यूट्यूब के जो चैनल में आप जा कर के देख सकते हैं। हमने Modern History में अभी तक जो है, अ, जो है 3 टॉपिक कवर कर लिए हैं, ठीक है। नंबर 1 जो था एज ऑफ डिस्कवरीज, सेकंड जो है, जो है वो advent of Europeans in India, और थर्ड भी advent of Europeans in India, लेकिन ये डिटेल में है, थोड़ा डिटेल में है। और अभी आज जो हम टॉपिक कवर करने वाले हैं वो है Carnatic Wars. Carnatic Wars guys, सबसे पहले आप समझ लीजिए कि जो Carnatic war है, ये Carnatic रीजन कहाँ पे है, Carnatic का जो क्षेत्र है इंडिया में ये कहाँ पर है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि ये जो देखो यहाँ पे लिखा है, ये, ये वाला जो रीजन है ये पूरा Carnatic रीजन है, ठीक है, ये पूरा Carnatic रीजन है। और कुछ कुछ अलग मैप्स जो है उसमें Carnatic रीजन को ये बताया गया है, तो ज़्यादा कंट्रोवर्सी में नहीं उलझ-, उलझना है। आपको इतना ही समझना है कि Carnatic जो रीजन था, Carnatic जो क्षेत्र था, वो इंडिया के साउथ में अगर आप जाओगे तो ईस्ट साइड में, यानी पूर्व की साइड में ये जो इलाका है ये Carnatic रीजन था। और इसमें एक चीज़ और समझ लीजिए, जस्ट अ मिनट, इसमें एक चीज़ आपको और समझनी है कि ये जो Carnatic रीजन है इसकी जो कैपिटल जो है, कैपिटल मैं जूम करके आपको बता देता हूँ कि इसकी जो कैपिटल है यहाँ पे देखिए, इसकी कैपिटल जो थी अर्कोट थी, अर्कोट। और एक यहाँ पे त्रिचिनोपल्ली करके एक यहाँ पे एक सिटी है, स्पॉट है, इसके बारे में भी हम जो डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पे दो लोकेशन आप देख लीजिए, एक तो अर्कोट है और एक त्रिचिनोपल्ली है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Carnatic Wars आपको ध्यान रखना है कि टोटल जो Carnatic Wars यहाँ पे, ये Carnatic रीजन में 3 Carnatic Wars हो चुके हैं। और ये Carnatic Wars जो है ये, अ, वेरियस इंडियन, इंडियन रूलर्स जो थे इनके बीच में हुआ था और उनकी साइड ले रहे थे, या तो कोई ब्रिटिश ले रहे थे या फिर फ्रेंच ले रहे थे। ये लोग जो है अपने फ़ायदे के लिए इन इंडियन रूलर्स को उकसा रहे थे और इनको बोल रहे थे आप फाइट कीजिए, हम आपके साथ में हैं। तो ठीक है, ऐसे करके ये जो मेन रीज़न इसका था, Carnatic रीजन का था, वो कहीं ना कहीं यूरोप से जुड़ा हुआ था। अभी हम देख लेते हैं यूरोप जो है, यूरोप में इन दोनों जो कंट्रीज़ के लोकेशन देख लेते हैं। देखिए यूरोप जो है, यूरोप में आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए ये जो है फ्रांस है, ये फ्रांस है, ये वाला जो है इलाका फ्रांस है और ये वाला ये ब्रिटेन है, ठीक है, यूके वाला। अब इन दोनों की राइवलरी थी, इन दोनों के बीच में कुछ डिफरेंसेस थे और इसी की वजह से ये जगह, ये, ये वॉर जो है, ये जो है इंडिया पहुंच जाता है। यानी समझिए इनका फाइट यहाँ पे हो रहा है कुछ, कुछ कारण से, ठीक है।
यहाँ पर मैं और आपको बता दूं कि ऑस्ट्रिया जो है, ऑस्ट्रिया को लेकर के भी इनके बीच में फाइट होगा। फर्स्ट Carnatic war का ये कारण ये है, कहीं ना कहीं ऑस्ट्रिया से जुड़ा हुआ है। ऑस्ट्रिया में जो है यहाँ का जो रूलर है, यहाँ का जो किंग है, उसकी डेथ हो जाती है और वो डेथ होने के बाद में फ्रेंच पीपल बोलेंगे कि जो है ऐसा कोई यहाँ का जो रूलर बने जो हमें फ़ायदा पहुँचाए, ठीक है। ये ये किसी और को सपोर्ट करेंगे और ये यूनाइटेड किंगडम वाले किसी और को सपोर्ट करेंगे, ठीक है। ऐसे करके ये जो है मेन रीज़न जो है ऑस्ट्रिया में जो किंग कौन बनेगा, रूलर कौन बनेगा, उसको लेकर वॉर होगा। और उसमें जान ध्यान रखिएगी, एक तो एक तो यूके है यानी कि ब्रिटेन है, उसके सपोर्ट में कुछ कंट्रीज आ जाएंगे, ठीक है, और कुछ फ्रांस के सपोर्ट में कुछ कंट्रीज आ जाएंगे। ये मिलकर ये दो ग्रुप्स बन जाएंगे, इनके बीच में यहाँ पे फाइट होगा जो कि फाइनली इंडिया पहुंच जाएगा, क्योंकि ये दोनों कंट्री जो है इंडिया में भी ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। तो अब हम समझते हैं कि Carnatic Wars एक्चुअल में है क्या। देखिए यहाँ पे जैसे लिखा है कि ये एटीन सेंचुरी में वॉर होते हैं और तीन वॉर होते हैं, टोटल थ्री वॉर्स होते हैं। और यहाँ पे क्या है, various Indian rulers, Indian rulers में उस टाइम पे नेशनलिज्म की यानी राष्ट्रवाद की भावनाएं नहीं रहती है और उसका फ़ायदा उठाते हैं ब्रिटिश और फ्रेंच लोग। और यहाँ पर ध्यान रखना है कि यहाँ पर देखो जो लिखा है कि British French rival in Europe, यानी यूरोप से जुड़ा हुआ है ये Carnatic war, ठीक है। और फिर बाद में देखो यहाँ पे वॉर, फर्स्ट वॉर होगा, सेकंड वॉर होगा, थर्ड वॉर होगा। बीच में क्या होता है कि वॉर के बीच में उनके जो है उनके डिज़ायर्स बढ़ जाते हैं, किसके, फ्रेंच और ब्रिटिश के, और उनको लगता है कि इंडिया को हमारी कॉलोनी बना लें यानी हमारा उपनिवेश बना लें, ताकि हम क्या करेंगे इनको फिर हम हमारे लाइफ टाइम तक इनका यूज़ करते रहेंगे, ठीक है। अब Carnatic देखो रीजन में क्या राजाज होते हैं, कहीं नवाब होंगे, कोई प्रेटी चीफ्टेंस जो है सरदार जो कहते हैं वो भी इन्वॉल्व होंगे इसमें। और फिर बाद में एज इसका रिजल्ट क्या आएगा कि पॉलिटिकली राजनीतिक सुपरमेसी किसकी रहेगी, East India Company, British East India Company जो है ये फाइनली एक पावरफुल एक पावरफुल जो है एक कंपनी बन के उभरेगी, जो कि आगे आगे आप देखोगे कि जो बंगाल जो है उसको भी कैप्चर कर लेगी और फिर मैसूर को कैप्चर करेगी, फिर मराठास को हराएगी, और ये बहुत आगे जाकर के अराउंड अराउंड 190 ईयर्स से भी अधिक है ना, 190 ईयर्स या हम कहें राउंड फिगर कहें कि 200 ईयर्स तक यहाँ पे इंडिया में रूल करेगी। तो कहीं ना कहीं उसका बेस जो है Carnatic war से जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए Carnatic Wars जो है इसके हम देख लेते हैं जो डिटेल में क्वेश्चंस जो बनते हैं वो यहीं से बनते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे ध्यान रखना Carnatic Wars टोटल तीन वॉर्स हो गए हैं, number one, number two and number three. अभी यहाँ पे ध्यान रखना आपको तीन ही चीज़ें यहाँ पे ध्यान रखनी, एक तो उसका रीज़न क्या था, एक उसमें गवर्नर्स कौन कौन इन्वॉल्व थे, और एक जो ट्रीटी जो है वो कौन सी ट्रीटी हुई। तो यहाँ पे ध्यान रखना कि फर्स्ट जो है वॉर होता है Carnatic war, उसका रीज़न क्या है, ऑस्ट्रियन सक्सेशन। यहाँ पे ध्यान रखना ऑस्ट्रेलिया नहीं है, यहाँ पे ऑस्ट्रिया है। तो ऑस्ट्रियन सक्सेशन यानी ऑस्ट्रिया मैंने जैसे आपको बताया, यहाँ पे नेक्स्ट किंग कौन बने उसको लेकर के जो यहाँ पे इसके सक्सेशन को लेकर के, उत्तराधिकार को लेकर के ये वॉर होता है। और उसमें जो है आप देखोगे ये वॉर फाइनली बाद में इंडिया पहुँच जाएगा, क्योंकि देखो ये दोनों दोनों कंट्रीज जो है ये कहीं ना कहीं ट्रेड कर रही है इंडिया से, ठीक है। तो फाइनली ये ट्रेड जो है हमारे इंडिया पहुँच जाएगा। इंडिया में ध्यान रखिए अभी कि जैसे कि आप देखिए ये जो इंडिया का मैप है, इंडिया में क्या होगा कि देखो यहाँ पे फर्स्ट वॉर में, वहाँ पे देखो यूरोप में वॉर हो रहा है, लेकिन इसके शिप्स जो है, शिप्स जो है यहाँ पे आ रहे हैं। जो शिप्स जो है वो जो फ्रेंच जो है लोग उनके भी कंट्री के भी शिप्स आ रहे हैं और ब्रिटिश कंपनी जो है उसके भी शिप्स आ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो अब हो क्या रहा है कि ब्रिटिशर्स जो है ये फ्रेंच जो लोग हैं इनके शिप्स जो है उनको कैप्चर करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, इनको कैप्चर कर देंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, फ्रेंच जो ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया में जो है ये Carnatic रीजन की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये रिक्वेस्ट करेगा, यहाँ का जो रूलर है, यहाँ का रूलर जो अर्कोट में बैठता है उसका नाम था अनवरुद्दीन। तो मैं आपको अभी वापस से लेके जा रहा हूँ स्लाइड्स पे। अब देखिए ये जो इंडिया है, इंडिया में अभी मैंने जो बताया कि यहाँ पे ये Carnatic रीजन है, यहाँ का जो रूलर है, रूलर जो है उसका नाम है क्या है, अनवरुद्दीन, अनवरुद्दीन। इनसे रिक्वेस्ट करेंगे फ्रेंच, फ्रेंच में कौन है कि हमारा जो है Dupleix रिक्वेस्ट करेगा कि हमारे शिप्स को कैप्चर कर रहे हैं कौन, ब्रिटिशर्स, तो आप हमारी हेल्प कीजिए या फिर इनको कुछ बोलिए कि जो है ये अपने जो हरकतों से बाज आए। तो अनवरुद्दीन बोलेगा कि ये आपका आपसी मैटर है, मुझे इसमें इन्वॉल्व मत करिए और आप अपने हिसाब से देखिए, ठीक है। तो फिर बाद में क्या होगा कि Dupleix फिर बोलेगा ठीक है फिर हमारे हिसाब से देख लेते हैं। और फिर Dupleix जो है, Dupleix क्या करेगा, यानी फ्रेंच जो साइड से जो गवर्नर है वो क्या करेगा, ब्रिटिशर्स के साथ में फाइट करेगा और फाइनली ये उनको हरा देगा। और उसी समय यूरोप में भी ये वॉर जो है जो है फिनिश हो जाएगा। तो इंडिया है, इंडिया इंडिया में जो ये Carnatic रीजन है, यहाँ पे फ्रेंच पीपल जो है ये जीत जाएँगे। फ्रेंच जो Dupleix जो है ये हरा देगा किसको, इस जो Britain British East India company को। फिर बाद में क्या होता है कि ब्रिटिशर्स जो है ये अनवरुद्दीन से रिक्वेस्ट करते हैं कि फ्रेंच पीपल जो है हमें तंग कर रहे हैं तो आप जो है इनको कुछ बोलिए। तो अब अनवरुद्दीन उनको बोलेगा फ्रेंच पीपल को कि जो आप मेरे रीजन में आप जो है कैसे आप लड़ाई झगड़ा कर रहे हो। तो ये फ्रेंच जो है, जो फ्रेंच जो है ईस्ट इंडिया कंपनी की साइड से रहेगा Dupleix, ये इसको बड़ा गुस्सा आएगा कि जो मैंने जब रिक्वेस्ट की जब नवाब अनवरुद्दीन से, तो इसने तो मेरी हेल्प करने से मना कर दिया, बट ये जब ब्रिटिशर्स उनको कह रहे हैं तो ये उनकी हेल्प करने के लिए मुझसे जो है मुझे ऑर्डर दे रहा है और मुझसे लड़ाई करने की बात कर रहा है। तो फिर यहाँ पे अनवरुद्दीन की और ये जो है Dupleix जो है यानी फ्रेंच जो लोग इनकी फाइट होती है और ये जो है यहाँ पे ये ये फ्रेंच पीपल यहाँ पे जीत जाएँगे। यानी कि ध्यान रखना है ब्रिटिशर्स से भी फ्रेंच जीत गए और जो अनवरुद्दीन है उसको भी हरा के फ्रेंच जीत गए। अब होगा क्या, अब ध्यान रखना ये फर्स्ट फर्स्ट वॉर की बात अगर हम कहें, वापस से आ रहे हैं उस पर, देखिए आप कि देखो फर्स्ट जो है रीजन क्या था, ऑस्ट्रियन सक्सेशन यूरोप में स्टार्ट हुआ था, इंडिया पहुंचता है। मैंने स्टोरी सुना दी कि वहाँ पे कैसे कैप्चर करते हैं उनकी शिप्स जो है, जो ब्रिटिशर्स जो कैप्चर कर लेते हैं, फिर जो अनवरुद्दीन का इन्वॉल्वमेंट होता है। और फाइनली आप देखोगे कि यहाँ पे कौन जीतेगा, Dupleix, ठीक है, और बर्नेट जो है हार जाएगा। और यहाँ पे फिर ट्रीटी होती है। ट्रीटी का मतलब गाइज एक काइंड ऑफ एग्रीमेंट होता है, एक प्रकार की संधि होती है। तो यहाँ पे जो ट्रीटी हो रही है वो यूरोप में होती है, ठीक है, वो उसका ट्रीटी का नाम है एक्सला चैपल। एक्सला चैपल की ट्रीटी होती है यूरोप में, और उसी ट्रीटी के अकॉर्डिंगली इंडिया में भी इनके इनके बीच में पीस इस्टेब्लिश हो जाती है, शांति इस्टेब्लिश हो जाती है। ट्रीटी का मैं एक आपको बता दूं कि जैसे देखिए कि ट्रीटी अगर मैं कहूं कि आप हो बोलोगे ट्रीटी का नाम कैसे रखते हैं, ट्रीटी का नाम ध्यान रखना है कि जैसे मैं एक आपको एग्जांपल देता हूं कि देखिए मान के चलिए कि जो इंडिया है हमारा, ठीक है, इंडिया है, और यहाँ पे मान के चलिए यहाँ पे कलकत्ता में कोई कुछ ट्रीटी हो रही है तो यहाँ पे नाम दे देंगे ट्रीटी ऑफ कलकत्ता। अगर मैं कहूँ सूरत में कोई ट्रीटी होती है तो उसका नाम दे देंगे ट्रीटी ऑफ सूरत। दिल्ली में अगर कोई ट्रीटी होगी, यानी जो रीजन में वो जो संधि होती है, वो एग्रीमेंट होता है, तो वो उसको उस सिटी के नाम से अटैच कर देते हैं, ठीक है, तो ऐसा नाम इसका पड़ता है। और अभी हम आगे आते हैं कि सेकंड जो है Carnatic war, second Carnatic war में गाइस ध्यान रखना है, इसका कोई रीज़न नहीं था, इसका ये अनऑफिशियल रीज़न है, अनऑफिशियल रीज़न है, यानी कि जो मैं आपको वापस लेके चल रहा हूँ, देखिए यहाँ पे जैसे मैंने बताया था पहले आपको, जो अनवरुद्दीन और अनवरुद्दीन को हरा देते हैं फ्रेंच, जो कि Dupleix जो हरा देगा। अभी जो है ये अनवरुद्दीन जो है, क्योंकि ये इंडियन रूलर है, अब ये शांत नहीं बैठेगा, क्यों उसको ज़रूर लगेगा कि हम तो इंडिया के हैं और हमें इंडिया के हमारे क्षेत्र में हमें हरा दिया बाहर वाली कंपनी ने। तो Dupleix को पता था, तो Dupleix क्या करेगा, पहले ये रीजन में जो अनवरुद्दीन का जो दुश्मन है, एक होता है चांदा साहब, तो उसके साथ में एक ट्रीटी कर लेता है। यानी यहाँ पे ध्यान रखिए, एक तो कार्न जो है Carnatic रीजन हम बात करें, Carnatic रीजन में, Carnatic रीजन में ये क्या करेगा, अनवरुद्दीन के खिलाफ चांदा साहेब, चांदा साहेब को खड़ा कर देगा और चांदा साहेब को बोलेगा कि मैं आपकी हेल्प करूंगा, अगर आप ये अनवरुद्दीन आपसे ये फाइट करेगा, आप सिर्फ जो है आगे बढ़िए। तो बाद में ध्यान रखना, ये जो जो सेकंड Carnatic war जो होगा उसमें ध्यान रखना कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं अनवरुद्दीन और उसका एक बेटा है जिसका नाम है मोहम्मद अली, मोहम्मद अली, ये दोनों फाइट करते हैं, आपस में फाइट करते हैं, ठीक है। और इसकी हेल्प कौन कर रहा है, चंदा साहब की हेल्प कर रहा है फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी, यानी Dupleix इसकी हेल्प कर रहा है। अब होगा क्या, अनवरुद्दीन जो इसको इसको मार देंगे, जो ये जो चंदा साहब और फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग मिलकर के अनवरुद्दीन को मार देंगे, और इनका बेटा जो है मोहम्मद अली जो है ये भाग जाएगा त्रिचिनोपोली, त्रिचिनोपोली।
पोली। मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि ये त्रिचिनोपोली का लोकेशन आप ध्यान रखिए। मैं फिर से बता रहा हूँ कि देखिए ये जो है यहाँ पे अरकोट में फाइट होती है और यहाँ पे फाइट होने के बाद में ये उनका बेटा जो है मोहम्मद अली भाग जाएगा त्रिचिनोपोली, क्योंकि उसके फादर की डेथ हो गई, उसको मार दिया है और उसको डर लगता है कि कहीं मुझे भी ना मार दें। ठीक है, तो अभी आगे आते हैं वापस से। यहाँ पर गाइज एक क्वेश्चन आप ज़रूर पूछोगे कि ये जो, जो अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट जो वॉर्स हुए हैं इनका ईयर क्या था। तो यहाँ पे आपको मैं ईयर मैं आपको लिखवा देता हूँ कि फर्स्ट Carnatic war जो है उसका ईयर था 1744 से लेकर के 48 तक, 48 तक। सेकंड जो Carnatic war हुआ था वो उसका है 1749 से 54, ये इनका टाइम पीरियड है। और जो थर्ड Carnatic war हुआ था उसका जो है टाइम पीरियड जो है 1757 टू 63 तक है। ठीक है, तो ये अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट जो वॉर्स हुए थे उनके ईयर है। और अभी हम कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। Number 1, during the first Carnatic war the French governor general of Pondicherry was, मतलब फर्स्ट जो Carnatic war हुआ था, जो युद्ध हुआ था, उसमें फ्रेंच साइड से गवर्नर जनरल कौन था? तो यहाँ पे देखिए आंसर क्या होगा इसका, Dupleix. Question number 2, Count Lally, Count Lally was defeated by Sir Eyre Coote at the battle of, यानी कौन सी जो लड़ाई में, कौन सी बैटल में Count Lally को हराया किसने, Eyre coote ने। तो बैटल ऑफ वांडीवाश। अभी हाँ गाइज यहाँ पे ध्यान रखना है कि ये जो है वॉर जो होता है, थर्ड जो वॉर होता है, ये वॉर वंडीवांश जो है इलाके में होता है, इसलिए इसको बैटल ऑफ वंडीवांश बोलते हैं इंडिया में। ठीक है, तो ये जो बैटल ऑफ वंडीवांश जो है यहाँ पे, अ, इनको हराते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन अभी यहाँ पे थोड़ा आप ऐड कर लीजिए। और अभी हम आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। Anwaruddin, Anwaruddin was the ruler of, कहाँ का रूलर रहेगा? क्लियर है, यहाँ पे Carnatic रीजन का रूलर रहेगा। ठीक है, अभी fourth question, consider the following statements. The war of Austrian succession, Austrian succession ठीक है, तो war of Austrian succession in Europe was a direct cause of first Carnatic war. क्या ये स्टेटमेंट सही है? तो हाँ, ये स्टेटमेंट सही है। ठीक है, the loss of French supremacy was a direct consequence, यानी परिणाम, कॉन्सिक्वेंस यानी परिणाम होता है, तो ये तो यहाँ वापस पढ़ रहा हूँ, the loss of French supremacy was a direct consequence after the Carnatic war. क्या स्टेटमेंट सही है? हाँ, ये स्टेटमेंट सही है। यानी कि फ्रेंच जो सुपरमेसी थी, जो फर्स्ट Carnatic war में जो इस्टेब्लिश हो गई थी, वो आप देखोगे पूरे स-, जो सभी Carnatic Wars यानी थर्ड Carnatic war के बाद में वो, वो डिक्लाइन हो जाती है। ठीक है, तो इसमें पूछ रहे हैं which of the, which among the, above are जो स्टेटमेंट्स करेक्ट। तो यहाँ पे ध्यान रखना करेक्ट की पूछ रहा है, इनकरेक्ट नहीं पूछ रहा है। तो करेक्ट तो दोनों करेक्ट ही है, तो यहाँ पे सी हो जाएगा जो कि A one and two both are correct. तो guys that's all for today and thank you, thank you very much. If you like my videos please like, share and subscribe.